दोस्तों, इस समय पूरा देश aazadi ka amrut mahotsav मना रहा है, क्योंकि भारत देश 2022 में भारतीय स्वतंत्रता का 75 वर्षों का सफ़र पूरा कर चुका होगा, जिसे यादगार बनाने के लिए पूरे देश में har ghar tiranga अभियान चलाया जा रहा है। इसी पल को यादगार बनाने के लिए इस वीडियो के माध्यम से इतिहास के कुछ पन्ने पलटने जा रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस YouTube channel edutubers for you में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वर्तमान का जो तिरंगा है वह पहले से काफ़ी अलग था। अठारह से ही भारतीय झंडा बनाने की योजना चलाई जा रही थी। और दोस्तों, यहाँ आप देख सकते हैं कि इस तरह का पहला जो ध्वज है अंग्रेजों के शासन में बनाया गया था, जिसमें यूनियन जैक यानी ब्रिटेन का एक झंडा यहाँ पर दिखाई देता है और बीच में एक बड़ा सा स्टार है। हम कह सकते हैं कि यह भारत की धरती पर बना पहला झंडा हम कह सकते हैं। इसके बाद में 1904 में आज़ादी के लिए अपनी भावनाओं को प्रकट करने के लिए झंडे का निर्माण किया गया था, जिसे स्वामी विवेकानंद की शिष्या सिस्टर निवेदिता ने इसे बनाया था। और यहाँ आप देख सकते हैं कि इस तरह का एक झंडा हुआ करता था, जिसमें लाल, पीला और सफ़ेद रंगों का उपयोग इसमें किया गया है। यहाँ आप देख सकते हैं ऊपर नीचे वज्र का निशान है जो बौद्ध धर्म से लिया गया है, क्योंकि उस समय बौद्ध धर्म का ज़्यादा प्रभाव देखने को मिल रहा था। और चारों ओर आप देख सकते हैं कि यहाँ 108 दीप प्रज्वलित बने हुए हैं और बंगाली में दोनों ओर वंदे मातरम यहाँ लिखा हुआ है। इसके बाद में 7 अगस्त 1906 को जब बंगाल का विभाजन हुआ था, इसके बाद में कोलकाता के पारसी बगान चौक ग्रीन पार्क में एक झंडा फहराया गया था, जिसमें आप ऊपर देख सकते हैं हरा रंग है, जिसमें 8 कमल के निशान बने हुए हैं। सबसे नीचे सूर्य और अर्धचंद्राकार का निशान है और बीच में पीला रंग जिसमें वंदे मातरम लिखा हुआ है। सफ़र आगे बढ़ता है। फिर 22 अगस्त 1907 को जर्मनी के स्टुटगार्ट में भारतीय मूल की एक फ्रांसीसी नागरिक हैं मैडम भिकाजी कामा, इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय समाजवादी कांग्रेस के सम्मेलन में पहली बार विदेश में झंडा फहराया था। और यहाँ आप देख सकते हैं इसमें भी 3 कलर, ऊपर केसरिया रंग है जिसमें 8 तारे हैं, बीच में पीला रंग है जिसमें वंदे मातरम लिखा हुआ है और सबसे नीचे है हरा रंग और इसमें सूरज और एक चांद तारा का निशान बना हुआ है। झंडे का जो डिजाइन है वह सरदार सिंह राणा ने मैडम भिकाजी कामा के साथ किया था। अब सफर आगे बढ़ता है, जिसमें 1917 में डॉक्टर एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक की जो होम रूल पार्टी है, दोनों के समय एक नया झंडा बनाया गया था, जिसमें लाल और 4 हरे रंग की पट्टी थी और किनारे पर एक यूनियन जैक आप देख सकते हैं जो यूनाइटेड किंगडम का एक फ्लैग हुआ करता था और पट्टियों पर सप्तऋषि तारे आप यहाँ देख सकते हैं। और हम कह सकते हैं कि एनी बेसेंट और तिलक की जो होम रूल पार्टी है वो दोनों एक हो चुकी थी और इसी समय एक झंडा ईजाद किया गया था। इसके बाद में 31 मार्च 1920 के कांग्रेस के अहमदाबाद अधिवेशन में देशबंधु चितरंजन दास को अध्यक्ष बनाया गया था और इस समय वह जेल में थे, तो इनकी अनुपस्थिति में हकीम अजमल खां को कार्यकारी अध्यक्ष बनाया गया था। और इन्हीं के समय में आंध्र प्रदेश के पिंगाली वेंकैया ने दो रंगों वाला एक झंडा इन्होंने बनाया था, जिसमें लाल और हरा कलर मौजूद था। पिंगाली वेंकैया आंध्र प्रदेश के एक कृषक थे और कहते हैं कि जालंधर के लाला हंसराज ने इसमें चरखा जोड़ा था और गांधी जी ने इसमें सफ़ेद रंग का सुझाव दिया था ताकि इसमें सभी धर्मों के प्रतिनिधित्व को दर्शाया जा सके। दोस्तों, इस तिरंगे झंडे के डिज़ाइन को लेकर भी काफ़ी विवाद की स्थिति बनी हुई है, क्योंकि हैदराबाद के इतिहासकार पांडुरंग रेड्डी के अनुसार तिरंगे झंडे को डिज़ाइन एक आईसीएस अधिकारी बदरुद्दीन फैज़ तैयब जी की पत्नी सुरैया तैयब जी के द्वारा तैयार किया गया था। इतिहासकार ने ब्रिटिश लेखक ट्रेवर रॉयल की एक किताब है the last days of the Raj, इसमें इन्होंने इस साक्ष्य का हवाला दिया था। उन्होंने राष्ट्रीय ध्वज के डिजाइनर के तौर पर पिंगली वेंकैया का नाम पूरी तरह से खारिज कर दिया था। यह विवाद की स्थिति इसलिए है क्योंकि संविधान सभा के प्रस्ताव में राष्ट्रीय ध्वज के डिजाइनर के तौर पर ना तो पिंगली वेंकैया का नाम आता है और ना ही सुरैया तैयब जी का नाम शामिल है। और यह भी कहा जाता है कि सन 1916 से लेकर 1921 के मध्य लगभग 30 देशों के झंडों का अध्ययन पिंगलिया वेंकैया ने किया था और इसी के आधार पर दो रंगों का झंडा बनाया था। इस समय तिरंगा झंडा धीरे-धीरे वर्तमान स्वरूप की ओर आगे बढ़ रहा था। वर्ष 1931 के तिरंगे झंडे को राष्ट्रीय ध्वज के रूप में अपनाने के लिए एक प्रस्ताव पारित हुआ था। यह ध्वज वर्तमान स्वरूप का पूर्वज कहलाता है। इसके ऊपर आप देख सकते हैं लाल रंग की जगह अब केसरिया रंग आ चुका था, सबसे नीचे हरा कलर था और बीच में गांधी जी का चरखा लगा हुआ था। यह स्वतंत्रता आंदोलन का प्रतीक बन चुका था। और इसी समय 2 अप्रैल 1931 को कांग्रेस के कराची अधिवेशन में एक झंडा समिति का गठन किया गया था, जिसके अध्यक्ष थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। इसके बाद में 23 जून 1947 को राजेंद्र प्रसाद की अध्यक्षता में एक ध्वज समिति बनाई गई, जिसमें सरोजिनी नायडू, भीमराव अंबेडकर, अबुल कलाम आज़ाद, राजगोपालाचारी, के एम मुंशी आदि लोग मौजूद थे। और समिति ने 14 जुलाई 1947 को कांग्रेस के झंडे को राष्ट्रीय ध्वज के तौर पर अपनाने की सिफारिश कर दी थी। और बाद में चरखा की जगह 24 तीलियों का अशोक चक्र इसमें जोड़ा गया था, जो वास्तव में सारनाथ के अशोक स्तंभ से लिया गया था। और फाइनली हम बात करते हैं 22 जुलाई 1947 को संविधान सभा ने नए तिरंगे को स्वीकार कर लिया था और 15 अगस्त 1947 को काउंसिल हाउस में पहली बार भारतीय तिरंगा फहराया गया था। लाल किले पर पहली बार तिरंगा 16 अगस्त 1947 को सुबह साढ़े आठ बजे फहराया गया था। और कहा जाता है कि इस तिरंगे को मेरठ से मंगाया गया था, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति शुरू हुई थी वो कहा जाता है कि मेरठ से ही इसकी शुरुआत की गई थी। तिरंगे झंडे का सफ़र काफ़ी रोचक रहा है। तो दोस्तों इस तरह से हमने तिरंगे के इतिहास को जाना है, किस तरह से इसका सफ़र रहा है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।